नमस्कार जी मिन नमे मीनू बताने जा रही हूँ शनीवार को जेव या पर्स में रखे बस एक वस्तू शाम तर जरूर देखेंगे लाब शनीवार के दिन शनी को नुकूल करने के लिए सरवोत्ता मैं इस दिन उनकी शुविता प्रात करने के लिए मंदरों के बाहर लंबी कतारे देखने को मिलती हैं गली मौले और चौराओ पर शनी देव के नाम से दान लेने वाले दिखाई देते हैं लोग इने अपना काम छोड़कर पहले प्रसन करते हैं ताकि शनी के रपाप राप्त हो जाएं कुछ लोग चाहकर भी शनीवार के दिन मंदिर नहीं जा पाती इत्वा शनी दान नहीं दे पाते ऐसे में किया गया एक छोटा सा उप्रियोग शनी देव का अशिरवात दिला सकता है बस उनके प्रिये दिन शनीवार को जेम या पर्स में रखें वस्तु शान तक जरूर देखेंगे लाब शनी देव को नीले रंग की फूल बहुत प्रिये हैं इसलिए भक्त उन्हें प्रसन करने के लिए ये फूल चड़ाते हैं आप उन्हें ये फूल नहीं चड़ा सकते तो शनीवार को उसे जेम में रख लें शान तक लाब मिलने के योग बनेंगे शनीवार को किया गया तिल का दान दुख और दुरबाग दूर करता है किसी करण वंच ये दान करने में आसमर्थ हैं तो तिल को जेव या पर्स में रखें काली उड़त दान करने से शारिक विकारों से मुक्ती मिलती है शनीवार को इसे अपने पास भी रख सकते हैं सास्त्रों में शनी के प्रवाव को कम करने हेतू हैं शनी की प्रसंता प्राप करने के लिए क्रिशन वड का दान और काले रंग के उपाए बताए गए यदि आप ऐसा करने से असमर्थ हैं तो नीले और काले रंग के कपड़े पहने, कपड़े पहनना भी संबब ना हो तो इस रंग का रुमाल रखे, शनी वार को काजल का दान करने से आखों की रोशनी बढ़ती और आखों के विगार दूर होते हैं, सेम भी आखों में सुर्मा अत्वा काजल लगाए, नहीं लगा सकते तो उसे अपने पास रखे, लोय अत्वा काज की गोलियां अपने अंग संग रखने से शनी और राहू दोनों के अशुप प्रवाव दोरोंगे, धन्यवाद, मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर करें